Hello students, this is Nancy Della. I welcome you all on ATP Star, the super learning platform. Today we will discuss about the hemodialysis. Hemodialysis के बार में आज हम पढ़ने वाले हैं. आपको पता है किड्नी का काम है? किड्नी का काम है ब्लड को फिल्टर करना है. अगर किड्नी फेल हो जाती है, तो क्या होगा? ब्लड का फिल्टरेशन रुख जाएगा. है ना? अगर ब्लड का फिल्टरेशन नहीं होगा, तो इसका मतलब the substance, the nitrogen substance which are excreted by the kidney will be present in the blood. जो जो nitrogen waste है, ठीक है, which are excreted by the kidney, by kidney will be present, present in blood. ठीक है, तो nitrogen waste में क्या क्या आएगा? nitrogen waste में आएगा, urea, uric acid, hiperic acid, creatinine. तो कैसे पता चलता है कि kidney काम नहीं कर रहे हैं? जब ब्लड की टेस्ट होता है, जब ब्लड का टेस्ट होगा, तो आपके ब्लड के अंदर क्या क्या मिलेगा? यूरिया मिल सकता है, uric acid मिलेगा, hiperic acid मिलेगा, और creatinine मिलेगा. अगर ब्लड के अंदर इन सारे substance की presence है, तो इसका मदलब kidney ढंसे काम नहीं कर रहे हैं. ठीक है, अगर ब्लड के अंदर, अगर urea present है, तो उस condition को क्या बोलते हैं? उस condition को बोलते हैं, uremia. ठीक है, अब हमें ब्लड को फिल्टर दो करना है, इसके लिए artificial kidney की जरूरत पढ़ती है, और जो artificial kidney है, artificial kidney को क्या बोलते हैं? artificial kidney को बोलते हैं, hemo dializer. ठीक है, क्योंकि हमें blood को फिल्टर करना नहीं है, क्योंकि these substance are harmful for our body. ठीक है, समझ में आया, kidney का काम क्या है, blood को फिल्टर करना, blood filter नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब जो काम kidney करती थी, वो काम नहीं होगा, तो nitrogen waste, blood के अंदर present होगा, और वो nitrogen waste क्या क्या हो सकता है, वो nitrogen waste होता है, urea भी हो सकता है, uric acid, creatinine, hyperic acid, salts भी हो सकते हैं, ठीक है, तो artificial हम ये काम कीसे कराएंगे, artificially हम ये काम कराएंगे, hemo dializer से, और hemo dializer को भी क्या बोल सकते हैं, artificial kidney, ठीक है, अब हम देखते हैं, ये blood filter कैसे होता है, hemo dialysis कैसे काम करता है, ठीक है, तो ये, हाथ है, उस आदमे का, जिसका kidney काम नहीं कर रही, ठीक है, तो radial artery से हमने क्या लिया, blood लिया, ठीक है, radial artery से blood लिया, तो हमें किस की जरूरत पड़ी, एक pump की जरूरत पड़ी, किस लिए, इस blood को flow कराने के लिए, ठीक है, ये हमारा diagram है, हम diagram के थूरू इस चीज़ को समझ लेंगे, ठीक है, radial artery से हमने क्या लिया, blood लिया, blood को लेने के बाद, हमने किस से attach किया, एक pump भी हमने attach किया, pump किस लिए किया, क्योंकि blood को आगे flow कराने के लिए, ठीक है, अब ये किस से connected है, ये connected है, semi permeable membrane से, ठीक है, किस से connected है, semi permeable membrane से, ठीक है, अब फिल्टर करा के blood, दोबारा किस के अंदर transfer करा दिया, vein के अंदर transfer करा दिया, इस chamber के अंदर क्या है, इस chamber के अंदर है, dialyzing fluid, ये क्या है, dialyzing fluid, ठीक है, अब ये क्या है, blood, यहाँ से blood आया, ठीक है, ये filter जो blood हुआ, वो कहाँ पर transfer करा दिया, vein के अंदर transfer करा दिया, अब देखो, जो dialyzing fluid है, dialyzing fluid की जो composition है, वो same composition होती है, as of blood, तो सिरुफ किस को छोड़के, urea, uric acid को छोड़के, और बाकि सारी की सारी composition, जो plasma की composition है, जो blood cell की composition है, बिल्कुल same होती है, ठीक है, देखो, ये क्या लिया, blood, ठीक है, ये क्या है, blood, जो ये क्या है, dialyzing fluid, जो dialyzing fluid है, उसको हम क्या बोलते है, इसका दूसरा नाम है dice eye, late भी बोलते हैं, ठीक है, ये fresh dialyzing fluid कहां जा रहा है, अंदर जा रहा है, और यहां से जो used, जो dialyzing fluid है, वो क्या हो रहा है, इकठा हो रहा है, ये क्या है, used dialyzing fluid, ठीक है, जो dialyzer है, Dialyzer का principle क्या है? Dialyzer का principle है simple diffusion Simple diffusion क्या होता है? Simple diffusion होता है Transfer of the substances from higher concentration to lower concentration जो dialyzing, जो fluid के जो composition है वो same composition है किसे? आपका blood से ठीक है? ये क्या है अंदर? अपना cellophon tube के अंदर ये कुण सी tube है? Cellophane tube Cellophane जो tube है वो है semi permeable, ठीक है? इस blood, इस blood के अंदर क्या-क्या है? nitrogen waste है ना? और यहाँ पर जो dialyzing fluid है यहाँ पर कोई nitrogen waste नहीं है ठीक है? अब देखो जैसे मैं यहाँ पर समझाती हूँ ये क्या है? बाहर की side dialyzing fluid बाहर की side है dialyzing fluid ठीक है? अंदर की side है ये वाली जो चीज को मैंने यहाँ पर show किया है अंदर क्या है? nitrogen waste तो cellophane tube क्या है? semi permeable है तो जो nitrogen waste है urea, uric acid, hyparic acid, salts, creatinine ये कहाँ से जाएंगे? ये बाहर चले जाएंगे from higher concentration to lower concentration क्यों dialyzing fluid के पास क्या नहीं है? urea, uric acid नहीं है? बाके सारी के सारी composition तो सेम है इसलिए जितनी भी जो proteins वगेरा है carpuscles है, RBCs है WBCs हैं, जितनी भी जो cell है वो transfer नहीं होगी क्यों? क्योंकि जो medium क्या है? isotonic है, ठीक है? composition जो blood की और जो बाहर जो dialyzing fluid की condition सेम है except किसके nitrogen waste की तो nitrogen waste यहां से क्या आ जाएगा? बाहर आ जाएगा किसके अंदर? dialyzing fluid के अंदर ठीक है? nitrogen waste यानि की urea हो गया uric acid, uric acid और creatinine ठीक है? higher concentration से lower concentration movement होगी लेकिन बाके चीज़ क्यों नहीं move करते हैं? क्योंकि जो concentration है बाहर dialyzing fluid की सेम हो जाती है as compared to inner side ठीक है? तो isotonic condition होगी ना isotonic condition के अंदर तो कुछ भी movement नहीं होती सिरफ जो आपकी nitrogen waste है वो higher concentration से lower concentration move करेगा ठीक है? यहां से move करने के बाद यूज जो dialyzing fluid है वो कहां पर आता है? बाहर आता है ठीक है? क्यों बाहर आएगा? अगर by chance अगर यहां पर urea और uric acid की concentration अगर जादा होता है तो यहां से अंदर जाने की भी दो chances है और अगर concentration अगर यहीं पर रहती है तो जो movement है वो जादा अच्छे से नहीं होगी तो यूज जो dialyzing fluid है इसको हमने क्या निकाल लिया? बाहर निकाल लिया और जो fresh जो dialyzing fluid है दोबारा से अंदर पोर कर रहे है समझ में आया? ठीक है? clear है? यहां बाद में यहां से nitrogen waste बाहर निकल गया तो इसका मतलब जो यह blood क्या हो गया? blood क्या हो गया? free from nitrogen waste और दोबारा से किसके अंदर पोर कर दिया? patient के अंदर ठीक है? यह पूरी की पूरी जो dialyzing जो process है जो dialyzing जो process हो 3-4 hour होती है 3-4 hours लग जाते हैं पूरी की पूरी process होने में और जो इसकी जो frequency की कितनी जल्दी कितनी दिन में कराना है वो depend करता है कि कितनी kidney damaged है ठीक है? एक यह याद रखना कि जो हीमो dialyzing की जो process है वो किस principle पर काम करती है? वो principle पर काम करती है simple diffusion के principle पर काम करती है ठीक है? जो membrane है वो किस से मिलके बनी होती है? shallow fan से मिलके बनी होती है ठीक है? process को क्या बोलते हैं? process को बोलते हैं hemodialysis clear और जहाँ जिस instrument से होती है उसको क्या बोलते हैं? hemodialyzer ठीक है? तो यह सारी की सारी चीज़े आपको ध्यार रखनी है तो यहाँ पर hemodialysis खतम हुआ I hope यह lecture आपको पसंद आया है अगर कहीं पर भी कुछ भी doubt है तो आप अपने views कमेंट में डाल सकते हैं आपके जो भी कमेंट से मैं उनका बहुत जल्दी से reply करूँगी ठीक है? बागी बहुत जल्दी हम एक नई lecture के साथ मिलेंगे Till then, take care, stay happy, stay healthy, keep smiling पहली के साथ मिलेंगे